Hello and welcome friends, जैसा कि मैंने बोला था कि आपको sequence formula का advance use बताऊंगा, तो इस वीडियो में आपको sequence formula का advance use बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहे, is equal to का निशान लगाएंगे, ठीक है, और यहां लेखेंगे sequence, जैसा कि पिछले वीडियो मैंने बताए था, एक से लेकर अगर 7 तक या 10 तक हमें sequence चाहिए, तो यह हमें एक यह कही row में, आप देख सकते हैं, आप देखिए यह एक row है, और इसी row में आप देख सकते हैं कि यह numbers fill हुए हैं, एक से लेकर 7 तक, हमें अगर column wise चाहिए, मतलब अलग-अलग rows में चाहिए, तो यह कैसे होगा, इसकी बात करेंगे और अलग-अलग differences के साथ कैसे यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले sequence का formula लगा लेता, तो S,E,Q,U,N,C,E, sequence लगा लिए हमने, अब यहाँ पर हमें करना क्या है, देखिए, हम चाहते हैं कि यह formula जो है, 5 से, यहाँ पर 5 किया मैंने, और यहाँ पर किया 1, तो यहाँ पर आप देखेंगे, कि यहाँ पर 5 तक यह print होकर आ जाएगा, तो मतलब कि 5 तक print करना है, इस formula का मतलब क्या बना, यहाँ पर देखिए, यह formula है, हमारा F2 प्रेस करके आपको दिखाता हूँ, मैंने लिखा पहले 5, तो 5 का मतलब यह होगा, कि यह 5 तक sequence होगा, इ चला जाएगा, ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पर 5 के बजाए 15 कर देता हूँ, या कुछ और कर देता हूँ, यहाँ पर 50 कर देता हूँ, ठीक है, अब एंटरपेस करता हूँ, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर automatically 50 तक यह numbers भील हो जाएगे, ठीक है, इसी तरह से इसको change ठीक है, तो यहाँ पर 500 तक यह fill हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, कि आपको already 300 प्लस में यह आपको दिखाई पड़ रहा है, आप देखेंगे, यह 500 तक यह fill होकर आएगा हमारे पास, तो यह देखेंगे, last वाला जो sequence है, वो 500 आपको दिखा रहा है, यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं 5 कर देता हूँ, ठीक है, करेगा, ठीक है, 5 करने का मतलब क्या है, कि यह 1, 2, 3, 4, 5, इस तरीके से यह देगा, देख सकते हैं, पहले 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5, लेकिन difference कितने कितने का है, देखिए, यहाँ पर 2, 3, 4, 5, 6, 5, 5 का difference आप को, कि 5 का difference, यहाँ देखिए, 1 और 6 के बीच में 5 का difference है, 2 और 7 के बीच में 5 का difference है, इसी तरह से 7 और 12 के बीच में 5 का difference है, तो यह 5-5 के difference पर देता चला जाएगा, चलिए, इसको हटाते हैं, कुछ और different type, try करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से इसको delete करता हूँ, यह, यह हमने क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं 5 कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं 1 ही रखता हूँ, और यहाँ पर 10 रख देता हूँ, अब देखिए, क्या होता है, ऐसा करने से, तो जैसे ही मैंने ऐसा किया, तो यहाँ 10 से start करेगा, ठीक है, अब दे start किया है, मतलब 10 से start हो रहा है और 10, 11, 1 इस तरह से करके या रहा है, अगर मैं यहाँ पर 2 दे देता हूँ लेकि यहाँ पर देखिए 2 दे दिया मैंने और interface किया, तो अब देख पाएंगे कि यह दो column, अलग-अलग columns में आ चुता है और 10 के बाद 12, यहाँ पर देखिए 10 के बाद 12 आ रहा है ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं 11 के बाद 13 आ रहा है तो 2-2 का ही तो अंतर है, लेकिन यह 2 columns में print हो जाएगा, और उस तरह से अगर मैं करता हूँ यहाँ पर आता हूँ, और अगर मैं यहाँ पर 1 रखता हूँ देखिए, यहाँ पर 1 रख दिया मैंने, तो यह एक ही column बनेगा ठीक है, एक ही column में row-wise यह print होता चला जाएगा तो इस तरह से करके आप sequence formula का यूज़ कर सकते हैं अब मान लीजे कि आपको दोस्टो करना हो, तब क्या करेंगे तो यहाँ पर आप simply के वल 10 लिख दीजे, ठीक है यहाँ पर 10 लिख ही है और एंटरपेस का दीजे तो यहाँ पर देखिए, 10 columns में यह print हो जाएगा और बाकी row तो 5 ही रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने 5 ही दिया है यह देख सकते हैं, इस सुरुवाद में मैंने 5 दिया है तो इस तरीके से आप sequence formula का advance यूज़ कर सकते हैं अगर आपको यह video पसंद आया तो आप इसे share करें Thank you for watching this video